वाल्मीकि रामायण में लिखा है, कथंचिदुपकारेण कृते नैकेन तुष्यति। राम जी का स्वभाव कैसा है? भूल से कोई सेवा बन जाए, उसी को गाते रहते जीवन भर। अरे ये तो इतना बड़ा भगत है, इसने ऐसा किया ऐसा किया। और न स्मरत्यपकाराणाम शतम, सैकड़ों अपराध कर दे, वो नहीं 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 कुछ नहीं, ये तो ठीक है। बोलो वृंदावन बिहारी। ऐसा कौन होगा जो भक्त के दोष को खुद भोगने के लिए तैयार हो जाए। एक कथा सुना देते हैं आपको स्कंद पुराण की। स्कंद पुराण में आई है एक कथा कि विभीषण जी लंका से नित्य प्रति भगवान रंगनाथ का दर्शन करने श्रीरंगम जाते थे। आज भी आते हैं। आज भी जब रंगनाथ भगवान दक्षिण में उनका दर्शन खुलता है तो प्रातः मंगला में उनके चरणों में चंदन और तुलसी अर्पित हुआ मिलता है। कहते हैं ये विभीषण जी नित्य पूजन करके जाते हैं, क्योंकि राम जी ने रंगनाथ भगवान विभीषण को ही प्रदान कर दिए थे। वो तो हम भारतीयों पर कृपा है ठाकुर जी की ज्यादा, तो कावेरी के तट पर भगवान विराज गए, वहां से उठे नहीं। तो पहले विभीषण जी रथ में बैठ के आते थे, कोई अलक्षित गति से नहीं आते थे, प्रत्यक्ष आते थे। विभीषण जी रथ में बैठकर आते थे और बड़े विधि पूर्वक भगवान रंगनाथ का पूजन करते थे, आरती करते थे, फिर जाते थे। ये उस समय की बात है जब राम जी रंग रंगनाथ जी को तो दे दिया विभीषण को, और भगवान अपनी लीला को भगवान ने समेट लिया। साकेत में भगवान विराजमान है और विभीषण जी रथ में बैठ के, बहुत ध्यान से सुने, तो एक ब्राह्मण, दुर्बल ब्राह्मण उनके रथ की पहिया की चपेट में आ गया और पहिया उसके ऊपर चढ़ गया, वो ब्राह्मण मर गया। अब देखो विभीषण जी क्या ब्राह्मण की हत्या करना चाहते थे? नहीं चाहते थे, पर रथ के पहिया के नीचे ब्राह्मण आ गया, ब्रह्म हत्या हो गई।
ब्राह्मणों ने विभीषण जी को पकड़ लिया, खूब पिटाई करी। वो चाहते तो महाराज बड़े बलवान थे, लेकिन वो तो भक्त थे ना, बोले गलती तो हुई है, मार रहे हैं तो अच्छी बात है। अब विभीषण जी को कोठरी में बंद कर दिया। स्कंद पुराण की कथा है। राम जी पुष्पक विमान में बैठकर वहां पहुंचे। विभीषण तीन दिन से बंद थे। भगवान श्री राम गए, बोले देखो मेरे भक्त से अनजाने में ब्रह्महत्या हुई है, मैं ब्रह्महत्या का प्रायश्चित करने के लिए तैयार हूं। आपको मृत्युदंड देना है इसको, इसके बदले हमको मृत्युदंड दो, हम स्वीकार करते हैं, पर मैंने विभीषण को अभयदान दिया है। करहु कल्प भर राज तुम मोहि सुमरेहु मन माही, पुनि मम धाम पैहु जहां संत सब जाहि। मैंने वचन दिया है, इसलिए हे ब्राह्मणों आप क्षमा करें। भगवान ने सविधि ब्रह्म हत्या का प्रायश्चित किया। हत्या बनी किससे? प्रायश्चित किसने किया? भगवान ने। बोले ब्रह्म हत्या का प्रायश्चित बताओ। और प्रायश्चित के बाद उस जो ब्राह्मण मर गया था, भगवान ने संकल्प के वो फिर से आ गया सामने, प्रकट हो गया ब्राह्मण। भगवान तो भगवान है। जो त्रिभुवन सकमारी जी आई, और भगवान ने विभीषण जी को कारागार से मुक्त कर दिया। ब्राह्मण रोने लगे, बोले महाराज ऐसी करुणा तो हमने देखी सुनी नहीं। भगवान बोले तुम आया तो करो रोज दर्शन करने पर, अब अलक्षित गति से आया करो, अब रथ में बैठ के मत आया करो, क्योंकि हम कहाँ कहाँ दौड़ दौड़ के तुमको बचाएंगे, इसलिए अब अपने ढंग से आया करो। बोलो भक्तवत्सल भगवान की। भक्तों की गलती को, अपराध को भी स्वयं ही अंगीकार करने वाला, उसको भोगने वाला भगवान के जैसा और दूसरा कौन हो।
श्री सीताराम। प्रतिदिन सत्संग एवं दर्शन के लिए श्री महाराज जी के ऑफिशियल चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।